नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से ADDA MCQ GK में। दोस्तों आज हम चर्चा करने वाले हैं जो हमारे दोस्तों सीरीज चल रही है, यानी राजस्थान के ओल्ड जीके की। दोस्तों ये दोस्तों है आपके RPSC और RSMSSB की जितने भी पिछली भर्ती परीक्षाएं हुई है, इसमें दोस्तों राजस्थान के सामान्य ज्ञान यानी राजस्थान की कला संस्कृति, rajasthan bhugol और राजस्थान के इतिहास से दोस्तों जो प्रश्न पूछे गए हैं इन परीक्षाओं में, यानी इनके द्वारा, यानी इन बोर्ड के द्वारा जो आपके प्रश्न पूछे गए हैं, इनकी दोस्तों आज हम मिश्रित वीडियो में, यानी सभी दोस्तों आपके जो विषय राजस्थान के सामान्य ज्ञान के, राजस्थान की कला संस्कृति, rajasthan bhugol और राजस्थान के इतिहास के ये मिश्रित प्रश्न है, इसकी दोस्तों आज हम चर्चा करने वाले हैं। इससे पहले भी दोस्तों हम कुछ वीडियो में इनकी चर्चा कर चुके हैं प्रश्नों की, यानी राजस्थान के ओल्ड जीके की। दोस्तों ओल्ड जीके कहें तो जो पिछली भर्ती परीक्षाओं में जो ओल्ड क्वेश्चन पूछे गए पूछे गए हैं उसकी दोस्तों हम चर्चा कर चुके हैं। अगर वो, वो वीडियो आपने नहीं देखे तो राजस्थान ओल्ड जीके नाम से प्लेलिस्ट बनी है, उसमें जाकर दोस्तों आप इन वीडियोस को देख सकते हैं। और यकीन मानिए दोस्तों ये वीडियो आपके परीक्षा में महत्वपूर्ण साबित होंगे। और राजस्थान की परीक्षाओं में हमेशा देखने को मिलता है कि दोस्तों प्रश्न रिपीट जरूर होते हैं। तो शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, पास में से बेल आइकन को दबाएं ताकि समय समय पर आपको नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो बिना समय को व्यर्थ किए दोस्तों शुरू करते हैं आज के हमारे पहले प्रश्न के साथ। पहला प्रश्न दोस्तों ये आपके देखिए कांस्टेबल भर्ती परीक्षा 2012 में पूछा जा चुका है। और दोस्तों इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ध्यान दीजिएगा। ये प्रश्न है आपके अरावली पर्वतमाला दक्षिण पश्चिम में राजस्थान किस जिले से प्रारंभ होकर उत्तर पूर्व की ओर जाती है। अब दोस्तों बात करें इस अरावली पर्वतमाला की तो दोस्तों इसका विस्तार है दोस्तों राजस्थान के सात जिलों में। कितने जिलों में है दोस्तों? राजस्थान के सात जिलों में। अब इसकी भी दोस्तों हम चर्चा करेंगे कि ये कौन से कौन से जिले में है। तो सबसे पहले है दोस्तों आपकी सिरोही। किस जिले में दोस्तों? सिरोही, जो कि हमारे इस प्रश्न का सही उत्तर है। ये दोस्तों सिरोही से प्रारंभ होकर, ये दोस्तों अरावली पर्वतमाला सिरोही से प्रारंभ होकर उत्तर पूर्व की ओर जाती है। तो इसका सही उत्तर आपके ऑप्शन द था। तो सात जिलों से ये प्रवेश करती है दोस्तों आपकी। पहला तो हो गया सिरोही, फिर बात करें तो फिर दोस्तों ये है उदयपुर, फिर दोस्तों इसका विस्तार है राजसमंद, फिर दोस्तों अजमेर, जयपुर, दौसा और दोस्तों अलवर में। ये दोस्तों आपके सात जिले हैं जिनमें दोस्तों अरावली पर्वतमाला का विस्तार है। तो इनको ध्यान रखिएगा, इनके बारे में भी प्रश्न पूछ सकते हैं। अब दोस्तों इसकी कुल लंबाई की बात करें, अरावली पर्वतमाला की अगर कुल लंबाई की बात करें तो कुल लंबाई दोस्तों आपके छह सौ बानवे किलोमीटर है। और राजस्थान की दृष्टि से यानी राजस्थान में बात करें तो ये है दोस्तों आपके 550 किलोमीटर, यानी अरावली पर्वतमाला का 80% भाग हमारे राजस्थान में है। और दोस्तों इसकी सर्वोच्च चोटी, इसकी सर्वोच्च चोटी है दोस्तों गुरु शिखर। कौन सी है दोस्तों? गुरु शिखर। इसके बारे में भी थोड़ा ध्यान में रखिएगा। और ये दोस्तों सिरोही में, ये भी कहाँ पर है दोस्तों? सिरोही में। तो ऑप्शन द था हमारे इस प्रश्न का राइट आंसर। और ध्यान दीजिएगा दोस्तों कि गुरु शिखर जो सर्वोच्च चोटी है अरावली पर्वतमाला की, जिसकी आपकी ऊंचाई 1722 मीटर है। कितनी है दोस्तों? 1722 मीटर इसकी ऊंचाई है, जो कि है दोस्तों हमारे अरावली पर्वतमाला की सर्वोच्च चोटी। और ये किस जिले में है? ये है दोस्तों आपके सिरोही जिले में। और इसका विस्तार यानी अरावली पर्वतमाला का विस्तार कितने जिलों में है? ये दोस्तों सात जिलों में। इसकी दोस्तों हमने अभी चर्चा की थी। तो हमें प्रश्न में पूछा था कि दक्षिण पश्चिम में राजस्थान किस जिले से प्रारंभ होकर अरावली पर्वतमाला राजस्थान किस जिले से प्रारंभ होती है और, और उत्तर पूर्व की ओर जाती है? तो ये होती है दोस्तों सिरोही जिले से प्रारंभ। तो द ऑप्शन इस प्रश्न का राइट आंसर था। अब अगला प्रश्न है दोस्तों आपके दूसरा प्रश्न, ये प्रश्न दोस्तों आपके देखिए बार बार रिपीट हुआ। पहले तो 2013 सेकंड ग्रेड में पूछा गया, फिर दोस्तों आपके पटवार 2016 जो मेंस की परीक्षा हुई थी उसमें, फिर दोस्तों लाइब्रेरियन 2016 में भी इस प्रश्न को पूछा गया। तो इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों, ध्यान में दीजिएगा इस प्रश्न को। ये प्रश्न दोस्तों कि राजस्थान में विस्तृत अपवाह क्षेत्र की दृष्टि से राजस्थान की नदी प्रणालियों का सही अवरोही क्रम है। तो दोस्तों अपवाह क्षेत्र की दृष्टि से बनास का स्थान सबसे पहले, इसके पश्चात है दोस्तों लूनी, फिर चंबल, फिर दोस्तों माही। तो अ ऑप्शन था इस प्रश्न का राइट आंसर, यानी अ ऑप्शन इस प्रश्न का सही उत्तर है। अब अगला प्रश्न है दोस्तों तीसरा प्रश्न, सेकंड ग्रेड भर्ती परीक्षा 2010 में पूछा जा चुका ये प्रश्न कि अर्ध शुष्क जलवायु वाला जिला है। तो दोस्तों अर्ध शुष्क जलवायु वाला जिला कौन सा है? ये दोस्तों आपके जोधपुर जिला। इनमें से कौन सा जिला है दोस्तों? ये आपके जोधपुर जिला, ऑप्शन अ है इसका राइट आंसर। अगला दोस्तों आपके चौथा प्रश्न है, आर एस प्री परीक्षा 2018 में पूछा जा चुका ये प्रश्न दोस्तों कि राजस्थान में मई जून महीनों में उत्पन्न होने वाली धूल भरी आंधियों के लिए उत्तरदायी है। यानी इनमें से जो कौन सा कारण है जो जून महीनों में उत्पन्न होने वाली धूल भरी आंधियों के लिए दोस्तों आपकी उत्तरदायी है। तो इनमें से उत्तरदायी जो कारण है ये है दोस्तों आपके कुछ स्थानों पर ये कारण है दोस्तों आपके पहला पहला कारण दोस्तों कि कुछ स्थानों पर संवहनीय धाराओं की उत्पत्ति। तो एक ही कथन है जो ये इसका कारण है मुख्यतः दोस्तों, बाकी दोनों ये कारण नहीं इनके। तो केवल एक केवल एक है जो इसका दोस्तों मुख्य कारण है। तो ऑप्शन द इस प्रश्न का सही उत्तर है। अब अगला प्रश्न है दोस्तों आपके पांचवा प्रश्न कि राठी नस्ल किस पशु से संबंधित है। आप ये प्रश्न दोस्तों आपके सेकंड ग्रेड 2010 कॉलेज व्याख्याता 2014 में दोस्तों ये पूछा जा चुका है। तो राठी नस्ल, तो राठी नस्ल है दोस्तों गाय की। किसकी नस्ल है दोस्तों? गाय की। अ ऑप्शन था इस प्रश्न का सही आंसर। और गाय की अन्य नस्लों की बात करें तो अन्य नस्लों में दोस्तों है आपके साहिवाल। कौन सी दोस्तों? साहिवाल। ये दोस्तों गाय की नस्ल है। एक और चर्चा करें तो आपके गिर, जर्सी, थार पारकर, रेड डेन और दोस्तों आपके हरियाणा और है दोस्तों आपके लाल कंधारी। तो ये भी दोस्तों आपके गाय की नस्लें हैं मुख्यतः, इनको भी ध्यान में रखिएगा। हमें प्रश्न में पूछा था कि राठी नस्ल किस पशु से संबंधित है, ये है दोस्तों आपके गाय से। तो अ ऑप्शन है इस प्रश्न का राइट आंसर। अब अगला प्रश्न है दोस्तों छठा प्रश्न जो सेकंड ग्रेड भर्ती परीक्षा 2011 में पूछा गया दोस्तों कि राजस्थान का कौन सी खाद्यान्न फसल के उत्पादन में भारत में प्रथम स्थान है। तो ये हम सभी जानते हैं दोस्तों किसमें? बाजरा में। बाजरा फसल में दोस्तों, बाजरा के उत्पादन में राजस्थान प्रथम स्थान है दोस्तों आपके भारत में। तो इसका सही उत्तर था आपके ऑप्शन द. अगला है दोस्तों आपके सातवां प्रश्न कि ये प्रश्न दोस्तों आपके पुलिस कांस्टेबल भर्ती परीक्षा 2012 में पूछा जा सकता है, जा चुका है दोस्तों ये 2012 में कि जयपुर के ब्लू पॉटरी को अंतर्राष्ट्रीय पहचान दी। तो ये दी थी दोस्तों ब्लू पॉटरी के जनक भी इन्हें कहते हैं, ये थे आपके कृपाल सिंह शेखावत। कौन? कृपाल सिंह शेखावत। ऑप्शन इसका राइट आंसर था। इनको दोस्तों ब्लू पॉटरी के जनक और दोस्तों जादूगर भी, क्या दोस्तों जनक और जादूगर भी इनको कहते हैं। ब्लू पॉटरी के जादूगर किसे कहते हैं? तो ये आपके कृपाल सिंह शेखावत, या जनक के बारे में अगर पूछे तो ये आपके दोस्तों कृपाल सिंह शेखावत। और इनका संबंध था दोस्तों सिरोही जिले से। किस जिले से? अगर पूछे कि ब्लू पॉटरी के जादूगर कृपाल सिंह शेखावत का संबंध किस जिले से था, तो दोस्तों इनका संबंध था आपके था सिरोही जिले से। तो अ ऑप्शन इसका राइट आंसर था। अब अगला है दोस्तों आपके आठवां प्रश्न कि गोट मांगलोद क्षेत्र का संबंध किस खनिज से है? ये दोस्तों प्रश्न आर एस भर्ती परीक्षा 2013 में पूछा जा चुका है। तो गोट मांगलोद क्षेत्र का संबंध दोस्तों किस खनिज से है? तो गोट मांगलोद का है दोस्तों जिप्सम से। किससे है दोस्तों? जिप्सम से।
द ऑप्शन इसका राइट आंसर था। अब दोस्तों ये जो गोट मांगलोद है ये कहाँ पर है? नागौर में। कहाँ पर है दोस्तों? नागौर में। तो द इसका राइट आंसर था। अब अगला दोस्तों नवा प्रश्न जो सेकंड ग्रेड भर्ती परीक्षा 2011 में दोस्तों ये प्रश्न पूछा जा चुका है कि राजस्थान में 2011 में महिला साक्षरता दर कितनी रही? तो दोस्तों 2011 में महिला साक्षरता दर कितनी रही? ये रही दोस्तों आपके बावन दशमलव एक प्रतिशत। कितनी रही? बावन दशमलव एक प्रतिशत। अ इसका राइट आंसर था। अगला दोस्तों आपके दसवां प्रश्न जो कॉलेज व्याख्याता 2014 में पूछा जा चुका ये प्रश्न दोस्तों कि राजस्थान में अशोक अभिलेख कहाँ प्राप्त हुआ था? तो दोस्तों राजस्थान में अशोक अभिलेख ये दोस्तों आपके बैराट में प्राप्त हुआ था। कहाँ पर दोस्तों? बैराट में। इसे दोस्तों विराट नगरी भी कहते थे। और ये बीजक की डोंगरी से, कहाँ से दोस्तों? बीजक डोंगरी से दोस्तों ये प्राप्त हुआ था। तो इसका सही उत्तर है दोस्तों आपके ऑप्शन स। अब अगला प्रश्न दोस्तों ग्यारह प्रश्न कि निम्नलिखित में से किस स्थल से शासक मिनेंडर के सोलह सिक्के प्राप्त हुए? ये प्रश्न दोस्तों आर एस प्री भर्ती परीक्षा 2018 में दोस्तों पूछा जा चुका है कि निम्नलिखित में से किस स्थल में शासक मिनेंडर के सोलह सिक्के प्राप्त हुए? तो ये प्राप्त हुए दोस्तों बैराट से। कहाँ से प्राप्त हुए? बैराट से। अ ऑप्शन था इस प्रश्न का सही उत्तर। अब यहाँ से दोस्तों अट्ठाईस सिक्के प्राप्त हुए थे। कितने सिक्के दोस्तों? अट्ठाईस सिक्के। इनमें से दोस्तों सोलह सिक्के, सोलह सिक्के थे दोस्तों किसके? ये थे आपके मिनेंडर के। किसके थे दोस्तों? शासक मिनेंडर के, यूनानी शासक था ये। इसके दोस्तों ये थे सोलह सिक्के। और अगर पूछे कि यहाँ से कितने सिक्के प्राप्त हुए बैराट से, तो ये प्राप्त हुए दोस्तों अट्ठाईस सिक्के। कितने प्राप्त हुए? अट्ठाईस सिक्के। तो इसका सही उत्तर ऑप्शन अ था। अब अगला प्रश्न दोस्तों आपके सेकेंड ग्रेड 2010, 2011 और महिला सुपरवाइजर भर्ती परीक्षा 2018 में दोस्तों ये प्रश्न पूछा जा चुका है कि गणेश्वर सभ्यता, गणेश्वर सभ्यता स्थित है। तो गणेश्वर सभ्यता दोस्तों कहाँ पर स्थित है? सीकर में। कहाँ पर स्थित है दोस्तों? सीकर में। द ऑप्शन इसका राइट आंसर था। अब नदी के बारे में पूछे कि कौन सी नदी के किनारे है, तो कांतली नदी के किनारे। कौन सी? कांतली नदी के किनारे। अब इसके खोजकर्ता की बात करें, खोजकर्ता की बात करें तो आर सी अग्रवाल। कौन दोस्तों? रतन चंद्र अग्रवाल इसके थे खोजकर्ता। किसके? गणेश्वर सभ्यता के। कहाँ पर है ये? सीकर में। तो द ऑप्शन इसका राइट आंसर था। अब अगला प्रश्न दोस्तों कृषि पर्यवेक्षक भर्ती परीक्षा 2018 में पूछा गया प्रश्न कि जूनागढ़ दुर्ग कहाँ स्थित है? तो जूनागढ़ दुर्ग कहाँ पर है? ये दोस्तों है आपके बीकानेर में। कहाँ पर है दोस्तों? बीकानेर में। तो द ऑप्शन इसका राइट आंसर था। और दोस्तों इसका निर्माण, इसका निर्माण राय सिंह द्वारा, राजा राय सिंह द्वारा इसका दोस्तों निर्माण करवाया गया था। द ऑप्शन इसका राइट आंसर है, यानी जूनागढ़ दुर्ग कहाँ पर है? आसान सा प्रश्न, कहाँ पर है दोस्तों? बीकानेर में। अब अगला प्रश्न है दोस्तों आपके चौदह प्रश्न कि राजस्थान के प्रारंभिक मध्यकाल के राज्यों में अक्षय पटलिक की जिम्मेदारी थी। तो ये प्रश्न आपके एसआई 2016 में पूछा गया प्रश्न, इंपॉर्टेंट प्रश्न दोस्तों। तो अक्षय पटलिक की जिम्मेदारी थी आपके मुख्य लेखाधिकारी के रूप में काम करना। किसके रूप में काम करना? मुख्य लेखाधिकारी के रूप में काम करना। इसका सही उत्तर आपके ऑप्शन ब है। अब अगला प्रश्न दोस्तों आपके पंद्रह प्रश्न सेकंड ग्रेड भर्ती परीक्षा 2018 में पूछा गया प्रश्न कि अकबर ने सर्वोच्च मनसब सात हजार किस राजपूत शासक को दिया था? तो दोस्तों अकबर ने सर्वोच्च मनसब सात हजार जो मनसब था ये दोस्तों किस राजपूत शासक को दिया गया? ये दिया गया दोस्तों राजा मान सिंह को। किसको? राजा मान सिंह को। स इसका राइट आंसर है। अब अगला प्रश्न दोस्तों सोलह प्रश्न सेकंड ग्रेड भर्ती परीक्षा 2013 में पूछा जा चुका है कि धूरमेड़ी स्थान किस लोक देवता से संबंधित है? तो धूरमेड़ी स्थान दोस्तों है इनमें से किससे संबंधित? गोगा जी से। किससे संबंधित है दोस्तों? गोगा जी से। स इसका राइट आंसर था। और ये दोस्तों धूरमेड़ी बात करें तो ये हनुमानगढ़ में, कहाँ पर है दोस्तों? हनुमानगढ़ में, जिसे दोस्तों गोगा मेड़ी भी कहते हैं, जिसे गोगा मेड़ी भी दोस्तों कहते हैं। और यहाँ पर दोस्तों कब? भाद्रपद कृष्ण, भाद्रपद कृष्ण नवमी को, भाद्रपद कृष्ण नवमी को दोस्तों यहाँ पर मेला बढ़ता है। और इनके जन्म की बात करें गोगा जी की, तो इनका जन्म दोस्तों ददरेवा, ददरेवा चूरू में दोस्तों इनका जन्म हुआ था। और इनके गुरु के बारे में भी पूछा जा सकता है, कभी कभी पूछा गया दोस्तों कि इनके गुरु थे दोस्तों गोरखनाथ। कौन थे? गोरखनाथ। तो ध्यान रखिएगा, इनके बारे में थोड़ी जानकारी रखिएगा। तो स ऑप्शन इसका राइट आंसर है, यानी धूरमेड़ी स्थान किस लोक देवता से संबंधित है? ये दोस्तों आपके गोगा जी से। अब अगला प्रश्न दोस्तों सत्रह प्रश्न सेकंड ग्रेड भर्ती परीक्षा 2011 में पूछा गया प्रश्न ये है दोस्तों, निम्न में से कौन सा संप्रदाय निर्गुणोपासक नहीं है? तो इनमें से दोस्तों कौन सा संप्रदाय है जो निर्गुणोपासक नहीं है? ये दोस्तों राम स्नेही संप्रदाय। कौन सा? राम स्नेही संप्रदाय। और इसके दोस्तों जो प्रमुख चार केंद्र है, चार जो केंद्र है उनके बारे में थोड़ा ध्यान रखिएगा। ये है दोस्तों आपके रैण, कौन सा पहला है दोस्तों रैण, फिर दोस्तों है आपके शाहपुरा, शाहपुरा, फिर है दोस्तों आपके सिंहतल, कौन सा सिंहतल, और फिर है दोस्तों आपके खेड़ापा, कौन सा है खेड़ापा। तो ये चार केंद्र है राम स्नेही संप्रदाय के, इसके बारे में ध्यान रखिएगा। और इनमें से दोस्तों आपके जो निर्गुणोपासक संप्रदाय नहीं है वो है दोस्तों आपके राम स्नेही संप्रदाय। तो स ऑप्शन इसका राइट आंसर था। बाकी आपके जसनाथी दादू और नाथ संप्रदाय ये सभी दोस्तों क्या है निर्गुणोपासक संप्रदाय है।
अब अगला प्रश्न दोस्तों आपके अठारह प्रश्न, ये आपके आर एस 2016 और प्रयोगशाला सहायक 2018 में पूछा गया प्रश्न कि राजस्थान के कौन से क्षेत्र में चैत्र शुक्ल पंचमी को गुलाबी गणगौर मनाई जाती है। तो दोस्तों ये गुलाबी गणगौर कब मनाई जाती है? ये मनाई जाती है दोस्तों, बात करें सबसे पहले कब मनाई जाती है, तो चैत्र शुक्ल पंचमी को, चैत्र शुक्ल पंचमी को जो कि दिया हुआ इस प्रश्न में दोस्तों। और ये कहाँ पर? नाथ द्वारा राजसमंद में। कहाँ पर दोस्तों? नाथ द्वारा राजसमंद में। अ ऑप्शन इसका राइट आंसर था। अब अगला दोस्तों उन्नीस सौ प्रश्न की बाण गंगा का मेला कहाँ लगता है? पटवार 2011 और दोस्तों LDC 2018 में पूछा गया प्रश्न। तो बाण गंगा का मेला दोस्तों कहाँ पर लगता है? ये लगता है दोस्तों जयपुर में, जयपुर जिले में दोस्तों बाण गंगा का मेला लगता है। और कब लगता है? ये लगता है दोस्तों वैशाख मास में, वैशाख मास में। और वैशाख मास में भी कब? पूर्णिमा को। कब लगता है? वैशाख मास में भी पूर्णिमा को। तो अ इसका राइट आंसर है। अगला बीसवां प्रश्न है, पटवार 2011 में पूछा गया प्रश्न है कि भील क्षेत्र में बावजी के नाम से जाने जाते हैं। तो भील क्षेत्र में दोस्तों बावजी के नाम से किन्हें जाना जाता है? ये जाना जाता है दोस्तों मोतीलाल तेजावत को। इन्हें दोस्तों आदिवासियों का मसीहा भी इन्हें कहते हैं, आदिवासियों का मसीहा भी दोस्तों इन्हें कहते हैं। तो ब ऑप्शन इस प्रश्न का राइट आंसर है। बाबूजी के नाम से किन्हें जाना जाता है? ये जाना जाता है मोतीलाल तेजावत को। अगला प्रश्न इक्कीसवां प्रश्न पटवार 2011 और कांस्टेबल भर्ती 2012 में पूछा गया प्रश्न दोस्तों कि गोरबंद आभूषण है। तो इनमें से दोस्तों गोरबंद आभूषण किसका है? आसान सा प्रश्न दोस्तों, ऊंट के गले का आभूषण है। किसका आभूषण है दोस्तों? ऊंट के गले का। स ऑप्शन था इसका सही उत्तर। अब अगला दोस्तों बाईसवां प्रश्न ग्राम सेवक 2016 में पूछा गया प्रश्न, बम नृत्य कहाँ का प्रसिद्ध है? तो बम नृत्य दोस्तों इनमें से आपके अलवर और भरतपुर का। कहाँ का प्रसिद्ध है? अलवर और भरतपुर का। अ ऑप्शन इसका राइट आंसर। अगला दोस्तों है आपके तेईसवां प्रश्न पटवार 2011 में पूछा जा चुका ये प्रश्न दोस्तों, किस बोली को भीलों की बोली कहा जाता है? तो दोस्तों इनमें से किस बोली को भीलों की बोली कहा जाता है? ये आपके वागड़ी, ध्यान रखिएगा दोस्तों वागड़ी है, यहाँ पर वागड़ी बोली को भीलों की बोली कहा जाता है। तो अ ऑप्शन था इसका राइट आंसर। अगला दोस्तों चौबीसवां प्रश्न कि राजस्थान शासन का एकीकृत रूप अस्तित्व में आया। ये प्रश्न दोस्तों पटवार 2011 में पूछा जा चुका है। तो राजस्थान शासन का एकीकृत रूप कब अस्तित्व में आया? तो ये आया दोस्तों उन्नीस सौ उनपचास में, उन्नीस सौ उनपचास में। ब ऑप्शन है इस प्रश्न का राइट आंसर। अगला दोस्तों पच्चीस सौ प्रश्न सेकंड ग्रेड 2011 और पीटीआई 2011 में दोस्तों पूछा गया प्रश्न कि राजस्थान में प्रसिद्ध एक ही आंदोलन का नेतृत्व सूत्रपात किया गया था। तो दोस्तों राजस्थान में एक ही आंदोलन का नेतृत्व या फिर सूत्रपात ये दोस्तों मोतीलाल तेजावत द्वारा किया गया था, 1920 में किया गया था मातृकुंडिया नामक स्थान पर। कब? मातृकुंडिया नामक स्थान पर। तो ब ऑप्शन था इसका राइट आंसर। तो ये था दोस्तों अंतिम प्रश्न आज का, और उम्मीद है कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा।
पसंद आया तो लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ और इस चैनल पर नए तो, तो इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। और यकीन मानिए दोस्तों, ये प्रश्न आपके आगामी होने वाली परीक्षाओं में, राजस्थान की सभी प्रकार की परीक्षाओं में महत्वपूर्ण साबित होंगे। तो मिलते हैं दोस्तों नए वीडियो में कुछ ऐसे ही महत्वपूर्ण नए प्रश्नों के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।